Hey guys welcome back to our channel friends कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, मेरा नाम है मयंक एंड आज की इस वाली वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं Royal Enfield Bullet 350 next generation के बारे में जो लेटेस्ट अपडेट आ रहा है वो आज इस वाली वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा। दोस्तों, कल मैंने आप लोगों को एक वीडियो बना के दिखाई थी जिसमें आप लोगों के जो भी कमेंट्स आ रहे थे bullet 350 के रिगार्डिंग, सभी के जवाब मैंने उसी वाली वीडियो में आप लोगों को दिए हुए हैं। अगर आप लोगों के मन में जो भी डाउट है, आप लोगों के जो भी क्वेश्चंस है bullet 350 नेक्स्ट जनरेशन से रिलेटेड या bullet 350 जो भी करंटली आ रही है इससे रिलेटेड, तो आप ये कल वाली वीडियो दोस्तों जरूर देख लेना। ज्यादा लंबी वीडियो नहीं है, छोटी सी वीडियो है, लेकिन इसमें मैंने सारे ही डाउट आप लोगों के क्लियर कर रखे हैं जो आप लोग कमेंट्स कर करके पूछ रहे थे। ठीक है, तो आज की जो वीडियो होने वाली है, बेसिकली आज की वीडियो का जो मतलब है वो ये है कि bullet 350 नेक्स्ट जनरेशन आ क्यों नहीं रही है। मैंने आप लोगों को अपनी कल लास्ट वीडियो में बताया था कि bullet 350 नेक्स्ट जनरेशन अभी बिल्कुल वहां पर रॉयल एनफील्ड ने शांति कर दी है, अब कोई भी इसके बारे में न्यूज नहीं आ रही है। लेकिन एक न्यूज आ रही है दोस्तों, वो आप लोगों को अभी तक किसी ने भी नहीं बताई होगी, तो वो मैं आज इस वाली वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं दोस्तों। तो बिना किसी देरी के चलिए करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट फटाफट से। एंड वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक बहुत छोटी सी रिक्वेस्ट है, जो कि दोस्तों इस वाली वीडियो को एक लाइक करना, एंड चैनल पे आप लोग नए हैं, फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे आप लोग आए हैं तो चैनल को जल्दी से जाकर सब्सक्राइब भी प्लीज कर दीजिए। दोस्तों सबसे पहले बात हम लोग करते हैं कि bullet 350 नेक्स्ट जनरेशन के बारे में शांति क्यों बना दी है एकदम से रॉयल एनफील्ड ने। देखिए दोस्तों, इसकी जो मार्केट है रॉयल एनफील्ड की, वो बेसिकली डिपेंड है सिर्फ और सिर्फ Royal Enfield Bullet 350 and classic 350 पे। अब क्लासिक 350 तो एक बार चेंज हो चुकी है दोस्तों, तो अब जो शेप आ रही है क्लासिक 350 की वो तो हम लोगों ने पसंद करनी शुरू कर दी है। अब क्लासिक 350 जो सेल्स है वो पहले की तरह वापस आ चुकी है। स्टार्टिंग इनिशियल डेज में क्लासिक 350 नेक्स्ट जनरेशन इतनी ज्यादा सोल्ड आउट नहीं हो रही थी, लेकिन अब जो क्लासिक 350 की सेल्स है वो काफी ज्यादा बेहतर हो चुकी है दोस्तों। लेकिन दोस्तों इसकी जो सेकंड सेल डिपेंड करती है वो करती है रॉयल एनफील्ड bullet 350 पे। अब जो bullet 350 है दोस्तों, ये चेंज होने की तादाद पे है। अब बिल्कुल रॉयल एनफील्ड इसको बंद करने वाला है, ऑलमोस्ट खत्म सी हो गई है मार्केट से। अगर आप लोग किसी भी अपने नियरेस्ट शोरूम में जाके पता करेंगे तो वहां पे आप लोगों को शायद ही शायद ही किसी एक आधा शोरूम में आप लोगों को bullet 350 इलेक्ट्रा या bullet 350 एक्स आप लोगों को देखने को मिलेगी। जो bullet 350 standard है वो आप लोगों को हो सकता है देखने को मिल जाए, लेकिन उस पर चल रही है अभी बहुत तगड़ी बुकिंग। उस पर दोस्तों आप लोगों को एक से डेढ़ महीने की बुकिंग पे जो देखने को मिल रही है बाइक। एक महीने से पहले तो शायद ही कहीं वो बाइक आप लोगों को मिलने वाली है। तो उसके बारे में दोस्तों कुछ ज़्यादा ही र्यूमर्स उड़ गए थे एकदम से कि bullet 350 नेक्स्ट जनरेशन आने वाली है, bullet 350 नेक्स्ट जनरेशन आने वाली है। तो रॉयल एनफील्ड ने क्या करा दोस्तों, बिल्कुल ही एकदम से शांति से कर दी। अब ना कोई इसकी लीक इमेजेस हमारे सामने आ पा रही हैं, अब ना ही कोई किसी रिलेटेड कोई अपडेट सामने आ पा रहा है। लेकिन दोस्तों एक अपडेट सामने आया है कि bullet 350 नेक्स्ट जनरेशन आ क्यों नहीं रही है अब तक। वो दोस्तों ये एक रीजन सामने आया है कि जो BS7 में एक E20, आप लोगों को पता होगा दोस्तों एथेनॉल E20 अब आ, हर BS7 वाले मॉडल्स में आप लोगों को देखने को मिल रहा है, जिस वजह से वो आ, जो mileage है वो 20 से 30% mileage फालतू आप लोगों को देगा, plus sound pollution, noise pollution वो बहुत कम कर देगा। ऑलमोस्ट 40-50% वो कम कर रहा है साउंड पोल्यूशन और नॉइस पॉल्यूशन, ठीक है। तो वो जो है दोस्तों उसका जो लाइसेंस होता है वो bullet 350 नेक्स्ट जनरेशन को अभी तक नहीं मिल पाया है। ये एक अपडेट जो है दोस्तों वो सामने निकल के आया है, जिस वजह से अभी तक हमें bullet 350 नेक्स्ट जनरेशन नहीं मिल पा रही है देखने को दोस्तों। लेकिन दोस्तों ये भी है कि Royal Enfield Bullet 350 next generation बिल्कुल रेडी है, बनी पड़ी है दोस्तों, फैक्ट्रीज में बिल्कुल तैयार है, लेकिन वो उसको लाइसेंस नहीं मिल पा रहा, इस वजह से रॉयल एनफील्ड उसको भी मार्केट में नहीं उतार पा रहा है, ठीक है। तो एक ये है दोस्तों लेटेस्ट अपडेट अब तक का Royal Enfield Bullet 350 next generation का, जो दोस्तों अब तक हमें देखने को मिल रहा है 25-26 तारीख तक अप्रैल की, ठीक है। ये अपडेट अभी तक लेटेस्ट है दोस्तों। बाइक बिल्कुल तैयार है, लॉन्च होने को बिल्कुल रेडी खड़ी है फैक्ट्रीज वगैरह में, लेकिन उसकी एक सिर्फ और सिर्फ उसको लाइसेंस नहीं मिल पा रहा है ई ट्वेंटी का, तो वो अब तक सेल आउट नहीं कर रहा है रॉयल एनफील्ड। तो ये था दोस्तों latest update Bullet 350 next generation का। तो आज की वीडियो में बस इतना ही था, आप लोगों को अपडेट देना था दोस्तों एक। अगर वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए मिलते हैं कल शाम छह बजे किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।